Hello everyone, welcome to the youtube channel of RADHIKA CLASSES। तो आज के इस लेक्चर में हम Chemistry के जो प्रैक्टिकल्स हैं टर्म टू के, उनकी बात करेंगे कि आपके प्रैक्टिकल्स में आपसे क्या क्या परफॉर्म करा के पूछ, पूछा जा सकता है, क्या परफॉर्म करने के लिए देंगे और क्या क्या आपको वो जो आंसर शीट मिलने वाली है उसमें आपने क्या क्या लिखना है। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं कि प्रैक्टिकल में आएगा क्या क्या, किस बेस पे आपके प्रैक्टिकल्स होंगे। तो सबसे पहले आपसे वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस के बारे में क्वेश्चन आ सकता है आपका। वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस आपकी फोर मार्क्स की होगी। वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस मतलब टाइट्रेशन, ठीक है, टाइट्रेशन से फर्स्ट क्वेश्चन होगा आपका। फिर है सॉल्ट एनालिसिस। सॉल्ट एनालिसिस में आपको कैटायन और एनायन, एक कैटायन और एक एनायन आइडेंटिफाई करने के लिए आ सकता है। थर्ड होगा, वो फोर मार्क्स की होने वाली है। थर्ड होगा आपका कंटेंट बेस्ड एक्सपेरिमेंट, ये बहुत इजी होता है, या तो आपसे कोई ना कोई सोल्ट बनवा के देखेंगे, सोल्ट प्रिपरेशन होगी आपकी, या फिर जो आपने अपने चैप्टर्स ऑर्गेनिक के ख़त्म कर लिए जिसमें सिर्फ हम थ्योरी लिखते थे कि क्या एल्डिहाइड को एल्डिहाइड को डिस्टिंग्विश करो कीटोन से, या अल्कोहल बताओ, फिनॉल बताओ, कार्बोक्सिलिक एसिड के केमिकल टेस्ट जितने भी हमने पढ़े वो हमें करके परफॉर्म करके देखने पड़ेंगे। तो मतलब identification of functional group of any organic compound, ये आपका टू मार्क्स का होगा। फिर आपने एक प्रैक्टिकल फाइल बना, प्रोजेक्ट फाइल बनानी है, वो प्रोजेक्ट फाइल से भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो वो अपनी प्रोजेक्ट फाइल जिस भी टॉपिक पे बनाओ उसको बहुत अच्छे से पढ़ के जाना। वाइवा में आपसे कुछ भी क्वेश्चन किसी चैप्टर से रिलेटेड या आपके प्रैक्टिकल से रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन आ सकता है। ज़्यादातर जो आप प्रैक्टि-, प्रैक्टिकल परफॉर्म करके आए होगे तो वो उनके क्वेश्चन भी आपसे पूछेंगे कि आपने कैसे परफॉर्म किया, टाइट्रेशन कर रहे हो तो क्या है टाइट्रेशन, इस तरह के छोटे छोटे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। टोटल ये आपका फिफ्टीन मार्क्स का होने वाला है। तो हम टाइट्रेशन से स्टार्ट करते हैं। टाइट्रेशन आपने टर्म वन में भी करी थी तो वही सेम दोबारा से अब होने वाली है, तो सिर्फ आपको बेसिक आइडिया उनका दे देती हूँ कि आपने क्या क्या करना है। ठीक, तो टाइट्रेशन वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस में टाइट्रेशन, टाइट्रेशन में आपको क्या करना है, के एम एन ओ फोर की टाइट्रेशन करानी है। के एम एन ओ फोर को, के टाइट्रेशन में क्या करना होता है, जो आपका ब्यूरेट में फिल होगा ना, ब्यूरेट के अंदर जो फिल होता है, जो कि आपका अभी के एम एन ओ फोर होने वाला है, उसकी हमें मोलैरिटी निकालनी होती है। ठीक है, तो, तो डिटर्मिनेशन ऑफ मोलैरिटी या कंसंट्रेशन भी बोल सकते हैं, किसकी, के एम एन ओ फोर की, किसके साथ उसको टाइटर करना है, टाइट्रेशन करानी है ऑक्सैलिक एसिड या फिर फेरस अमोनियम सल्फेट के साथ, ऑक्सैलिक एसिड, फेरस या फिर फेरस अमोनियम सल्फेट के साथ। इन दोनों की मोलैरिटी आपको बता देंगे, फिक्स करके देंगे, इसकी भी इसकी भी। आपको किसकी निकालनी होगी, के एम एन ओ फोर की। ठीक है, तो अभी स्टार्ट करने से पहले बस इतनी बात का ध्यान रखना है, जिसकी आप टाइट, जिसकी आप मोलैरिटी निकालना चाह रहे हो ना, किसकी निकालना चाह रहे हो, के एम एन ओ फोर की, वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। क्लियर, बातों का ध्यान से सुनना कि क्या क्या बोल रही हूँ, क्या आपकी प्रैक्टिकल फाइल में लिखा हुआ है। वो एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होता है, जो रिडक्शन करता है। ठीक है, रिडक्शन होगी जिसमें, रिडक्शन का मतलब क्या होता है, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन।
क्लियर है? गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन होंगे। तो आपने ना इक्वेशंस को ध्यान से देखना है, जो आपकी केमिकल इक्वेशंस लिखी हुई हैं, लर्न तो आप करके जाओगे कि इसमें हो क्या रहा है, ये इक्वेशन लिखी हुई है इसमें हो क्या रहा है, और आपका कंसेप्ट देखो आप पढ़ के जाओगे आपको पता लग जाएगा कि इक्वेशन एक बार पढ़ी दो बार पढ़ी आप लिख लोगे, ठीक है, लेकिन हो क्या रहा है वो इसी तरह से क्वेश्चन पूछेंगे। के एम एन ओ फोर को हमने क्या करना है, उसकी मोलैरिटी निकालनी है, किसके साथ टाइट्रेशन करनी है, ऑक्सैलिक एसिड के साथ, दूसरा पहला एक्सपेरिमेंट, दूसरा एक्सपेरिमेंट फेरस अमोनियम सल्फेट के साथ, ठीक है, जिसकी आपने मोलैरिटी निकालनी है। सबसे पहले देखो वो है क्या, K M N O four is an oxidising agent. Oxidising agent मतलब जो दूसरे की ऑक्सीडेशन कराएगा, खुद रिडक्शन होगी। रिडक्शन का मतलब क्या है, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, मतलब K M N O four electron gain करेगा, ठीक है, K M N O four electron gain करता है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपसे, अगर K M N O four electron gain कर रहा है तो उल्टा हो जाएगा, जितने वो इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है तो दूसरे वाला ऑक्सैलिक एसिड वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। K M N O four oxidising agent मतलब रिडक्शन होगी, रिडक्शन का मतलब है इलेक्ट्रॉन का गेन होना, क्लियर है। Oxalic acid is a reducing agent, reducing agent मतलब ऑक्सीडेशन होगी, ऑक्सीडेशन का मतलब है लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। दो बातें क्लियर। अब अगला क्वेश्चन क्या पूछ सकते हैं, जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है के एम एन ओ फोर, उसकी जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है वो हम किस में बेटर देखेंगे, हम उसके अंदर क्या करेंगे, सल्फ्यूरिक एसिड मिलाते हैं। सल्फ्यूरिक एसिड, ये देखो एच प्लस मिला हुआ है, एच प्लस के मिलते ही जो हमने ये पूरा क्वांटिटेटिव एनालिसिस करनी है, मोलैरिटी निकालनी है, तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ये बेटर बेस में भी होता है, एसिड में भी होता है, मतलब इसमें ओ एच मिला दो, एसिडिक में भी ये बेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, बेस में भी है, लेकिन क्वांटिटेटिव एनालिसिस करने के लिए मतलब मोलैरिटी निकालने के लिए हम हमेशा एसिड ही मिलाते हैं, ठीक है। कौन सा एसिड मिलाते हैं, फिर ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो बोलोगे सल्फ्यूरिक एसिड। फिर उनका क्वेश्चन आ जाए नाइट्रिक एसिड क्यों नहीं मिला बस, अ, मिला सकते या हाइड्रोक्लोरिक एसिड क्यों नहीं मिला सकते, तो आप बोलना कि हमने सल्फ्यूरिक एसिड इसलिए ऐड कराया क्योंकि जो नाइट्रिक एसिड है ना वो खुद ही एक पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ऐसी जो एच सी एल है ना वो के एम एन ओ फोर के साथ रिएक्ट करा देगा और वो पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बन सकता है, ठीक है। तो हमें के एम एन ओ फोर को ही ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बनाना है क्योंकि मुझे मोलैरिटी तो उसकी ही निकालनी है, तो वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करना चाहिए, उससे कोई बड़ा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट मत लेके आओ, नाइट्रिक एसिड मत यूज करो, एच सी एल मत करो, उससे छोटा लेके जाना है एसिड, तो हम कौन सा मिलाएँगे, सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है। तो क्वेश्चन दोबारा से पढ़ें, क्या क्या आया, क्या एक्सपेरिमेंट है आपका, आपसे पूछते हैं, आप बोलोगे कि मुझे मोलैरिटी निकालनी है के एम एन ओ फोर की किसके साथ टाइट्रेशन कर रहे हो? ऑक्सैलिक एसिड के साथ। के एम एन ओ फोर क्या काम करेगा? के एम एन ओ फोर है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होता है? जो रिडक्शन करेगा। रिडक्शन में क्या बोलोगे? जो अपने इलेक्ट्रॉन का क्या, जो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा? गेन करेगा। अच्छा, इलेक्ट्रॉन गेन कैसे करेगा? तो उसमें बोलोगे कि उसके साथ हम रिएक्शन कराने वाले हैं, किसकी टाइट्रेशन कराने वाले हैं? ऑक्सैलिक एसिड की। ऑक्सैलिक एसिड क्या है? वो रिड्यूसिंग एजेंट है। रिड्यूसिंग एजेंट मतलब ऑक्सीडेशन करेगा, ऑक्सीडेशन मतलब जो अपने इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। क्लियर? अच्छा, फिर क्या पूछेंगे? जो आपका के एम एन ओ फोर है, क्या मिलाओगे कि उसकी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की जो एनहांस हो जाए? आप बोलोगे सल्फ्यूरिक एसिड, हम एक एसिड मिलाएँगे। एसिड तो मिला लिया, कौन सा एसिड मिलाया? Sulphuric acid. H N O three क्यों नहीं मिलाया, एच सी एल क्यों नहीं मिलाया? क्योंकि वो पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट खुद से हैं, इसलिए हम उनका यूज नहीं कर रहे। फिर आपसे घुमा फिरा के एक और क्वेश्चन पूछते हैं, टाइट्रेशन तो हो रही है, ठीक है, आप टाइट्रेशन कर रहे हो, आप मोलैरिटी निकाल रहे हो, कौन सी टाइप की आपकी वो है, क्या बोलते हैं, कौन से टाइप की टाइट्रेशन है? फिर आप सोच में पड़ जाओगे कौन सी टाइट्रेशन है। आपको बताओ, एक ऑक्सीडेशन हो रही है, एक रिडक्शन हो रही है। के M N O four reduction करा रहा है, ऑक्सैलिक एसिड ऑक्सीडेशन करा रहा है। ऑक्सीडेशन रिडक्शन दोनों हो रही हैं, दोनों को मिला के बन गई रिडॉक्स टाइट्रेशन। रिडक्शन भी हुई, ऑक्सीडेशन भी हुई, इकट्ठे हो गई reduction oxidation. So this type of titration is known as redox titration, redox titration. ठीक है, ये बात का ध्यान रखना है। फिर क्या ध्यान रखना है, जब आप इक्वेशंस को देखोगे, पूरा कुछ नहीं, अपने आप थ्योरी बना बना के लिखी जा सकती है, जो जो मैं बोल रही हूँ वही आपने लिखना है। फिर आपने दूसरा लिखा, सारा कुछ यहीं पे हुआ है, आप पढ़ोगे जो मैं बोल रही हूँ वही यहाँ पे लिखा होगा, ये आपने लिखना है, प्रोसीजर का ध्यान रखना होता है। फिर आपने जब K M N O four H plus की प्रेजेंस में इलेक्ट्रॉन गेन करता है, कितने इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है इसका ध्यान रखोगे, कितने इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है इसका ध्यान रखना है। पहले वाला एक्सपेरिमेंट, ये वाला एक्सपेरिमेंट हो या इसके अगला एक्सपेरिमेंट हो, ध्यान रखना के एम एन ओ फोर हमेशा पाँच इलेक्ट्रॉन गेन करता है। कितने इलेक्ट्रॉन गेन करता है? पाँच इलेक्ट्रॉन गेन करता है। अपने दिमाग में इस बात को फिट कर लो, वो कितने इलेक्ट्रॉन गेन करता है। टाइट्रेशन जब हो रही होती है पाँच इलेक्ट्रॉन या पाँच आएगा, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे क्या हुआ, के एम एन ओ फोर यहाँ पे सल्फ्यूरिक एसिड की प्रेजेंस में ऑक्सीजन का लॉस हो गया, ऑक्सीजन का लॉस मतलब रिडक्शन होगी, वही ऑक्सीजन इसने गेन कर ली और यहाँ पे क्या हो गया, बन गया ये, उसने रिडक्शन कराई, इसने ऑक्सीडेशन करा ली, ठीक है। अब आपको ना एक बात का ध्यान सिर्फ यहाँ पे रखना है, आप अपनी प्रैक्टिकल फाइल्स को पढ़ोगे वो आपको मिलेगा यहाँ पे लिखा हुआ। और क्या चीज का ध्यान रखना है वो ये है, के एम एन ओ फोर हमेशा इलेक्ट्रॉन का गेन करता है और वो इलेक्ट्रॉन कितने होने चाहिए आपके, पाँच, ठीक है। कितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए? फाइव। और जो उसके उल्टा है ऑक्सैलिक एसिड, वो इलेक्ट्रॉन का क्या करेगा? लॉस। और वो कितने इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है? टू, ठीक है। कितने इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है? टू। सिर्फ ये दो बात, सिर्फ इनका ध्यान रखना है। आप अपनी इक्वेशंस को देखना, वहाँ से आपको यही मिलेगा, ठीक है। के एम एन ओ फोर, अगला एक्सपेरिमेंट करो या ये, कितने इलेक्ट्रॉन गेन करता है? फाइव, फाइव इलेक्ट्रॉन गेन होंगे। H two C two O four, जिसको हम ऑक्सैलिक एसिड बोलते हैं, dot two H two O, oxalic acid कितने इलेक्ट्रॉन लूज करता है? टू, ठीक। सिर्फ इस बात का ध्यान रखना है। फिर हमने बैलेंसिंग करनी होती है। टू को यहाँ पे देखो फाइव से मल्टीप्लाई किया हुआ है, five to the ten, ten electron हो जाए। यहाँ फाइव इलेक्ट्रॉन का गेन हो रहा था, टू से मल्टीप्लाई किया हुआ है ताकि इलेक्ट्रॉन बैलेंस हो जाए, जैसा कि आपने रिडॉक्स में सीखा हुआ है क्लास प्लस वन में, ठीक। तो यहाँ तक तो सिंपल सी बात है, मैं एक ही बात को बार बार रिपीट कर रही हूँ। के एम एन ओ फोर क्या करेगा? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, रिडक्शन। रिडक्शन का मतलब है गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। कितने इलेक्ट्रॉन गेन करेगा? पाँच। हमेशा ध्यान रखना के एम एन ओ पाँच। ऑक्सैलिक एसिड की बैलेंसिंग करोगे रिडॉक्स में, बैलेंसिंग अगर आपको आती है प्लस वन वाली तो वहाँ से खुद से भी आपको आना चाहिए। वो कितने इलेक्ट्रॉन लॉस करेगा? Two, five two, five two, बार बार बोलोगे अपने आप हो जाना है, ठीक। तो इस बात का ध्यान रखना है। उसके बाद क्या क्या चीज की रिक्वायरमेंट होती है आपको ये करने के लिए? मेजरिंग फ्लास्क 250 एम एल वाला, ब्यूरेट चाहिए, ब्यूरेट स्टैंड चाहिए, पिपेट चाहिए, कॉनिकल फ्लास्क होनी चाहिए, कॉनिकल फ्लास्क होनी बहुत ज़रूरी है, इसमें ही करते हैं ये। Funnel, burner, wire gauge, burner भी यहाँ पे रिक्वायरमेंट होगी। Chemical balance, oxalic acid, oxalic acid आपको इसकी मोलैरिटी बता दी जाएगी 0.1 एम, तो ये आपको प्रिपेयर करना आना चाहिए कि 0.1 एम ऑक्सैलिक एसिड कैसे, मतलब आपको कितना मास चाहिए वो आपको प्रिपेयर करना आना चाहिए, ठीक है। मोलैरिटी का फॉर्मूला यहाँ पे लगा के molarity number of moles divided by volume, ये फॉर्मूला लगा के फिर नंबर ऑफ मोल्स से mass divided by molar mass, ठीक है। ये मास निकालना आना चाहिए आपको। कई बार यही क्वेश्चन दे देते हैं कि आपको ये बता दिया कि ऑक्सैलिक एसिड 0.1 एम खुद बनाओ, तो 0.1 एम यहाँ पे पुट करो, नंबर ऑफ मोल्स निकाल लो, वॉल्यूम 1 लीटर ले लिया करो, तो यहाँ पे आपके पास नंबर ऑफ मोल्स आ जाएँगे। नंबर ऑफ मोल्स में मास, मोलर मास आप पुट कर देना, 126 होता है इसका, मास तक पहुँचना होता है आपने, ठीक है। वॉल्यूम कितनी लेनी है? 1 लीटर। 1 लीटर का मतलब होता है 1000 एम एल, मतलब 1000 एम एल वाटर में मिक्स करके बनाएँगे हम इसको। जितनी मोलैरिटी बोले वो लो, नंबर ऑफ मोल्स नहीं पता, मोलैरिटी में वॉल्यूम 1 लीटर ले लो, Volume one litre, one litre हमने पानी ले लिया, थाउजेंड एम एल ले लिया। अब उसके बाद नंबर ऑफ मोल्स निकालो, नंबर ऑफ मोल्स यहाँ से निकल जाएंगे, नंबर ऑफ मोल्स की वैल्यू रखो, मोलर मास ऑक्सैलिक एसिड का कैलकुलेट कर लेना, फॉर्मूले से मास आ जाएगा। तो उतना मास आपको चाहिए ही चाहिए। तो ये आपकी जो भी कंडीशन है, ऑक्सैलिक एसिड 0.1 बोले, 0.01 बोले, आपको पता होना चाहिए कि कैसे बनाना है, कितना कितनी चीज आपको चाहिए ये बनाने के लिए। क्लियर है? फिर उसके बाद अगला प्रोसीजर क्या होता है, यहाँ पे टाइट्रेशन। ऑक्सैलिक एसिड आपने 0.1 एम प्रिपेयर कर लिया, उसके बाद नेक्स्ट काम क्या होने वाला है, ब्यूरेट। ब्यूरेट के अंदर फिल करोगे के एम एन ओ फोर। अब जब फिल कर रहे हो ना, सब एक चीज का ध्यान रखना, एयर बबल ना दिखे उसमें, नीचे एयर बबल अभी मैं आपको दिखाऊंगी, एयर बबल ना आए। एयर बबल आ गया तो एक्सपेरिमेंट अच्छे से नहीं होगा। दूसरा, जो आपकी वो नीचे ब्यूरेट के अंदर कॉर्क होती है वो रबड़ की ना हो, क्योंकि वो के एम एन ओ फोर के साथ रिएक्ट कर जाती है, तो वो आपकी रबड़ की नहीं होनी चाहिए। ये क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं कि रबड़ की क्यों नहीं होनी चाहिए कॉर्क, तो वो रिएक्ट कर जाती है उसके साथ, और एयर बबल हटाना है। फिर ब्यूरेट भर ली, ब्यूरेट ऊपर जीरो तक भर लेना, सब इस बात का ध्यान रखना, जीरो तक भरी होनी चाहिए, और वो जीरो तक ही रहेगी तो बेटर है, नहीं तो जहां तक भी भर रहे हो वो पॉइंट, इनिशियल पॉइंट आपने नोट कर लेना है। फिर उसके बाद कॉनिकल फ्लास्क लेनी है, कॉनिकल फ्लास्क में एग्जैक्ट टेन एम एल पिपेट का यूज करके exact ten M L oxalic acid fill कर लेना, और उसके अंदर फाइव एम एल सल्फ्यूरिक एसिड मिला देना है, approximately five M L sulphuric acid मिला दिया। वो हमें, अ, के एम एन ओ फोर की ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी को स्ट्रॉन्ग करना है, इसलिए हम मिला रहे हैं ताकि उसका सॉल्ट ना बन जाए, ध्यान रखना। अभी हमने ब्यूरेट फिल कर लिया, इनिशियल पॉइंट नोट कर लिया, कॉनिकल फ्लास्क ली हुई है, कॉनिकल ही लेते हैं टाइट्रेशन के लिए, और उसके अंदर मैंने क्या मिक्स कर दिया है, यहाँ पे मैंने, अ, रख दिया उसके अंदर ऑक्सैलिक एसिड टेन एम एल, जो कि हम प्रिपेयर करेंगे 0.1, आपको बता देंगे कि कितनी मोलैरिटी लेनी है, टेन एम एल एग्जैक्ट डाल दो, फाइव एम एल अप्रॉक्सीमेटली उसमें सल्फ्यूरिक एसिड मिलाओ और फिर उसको हीट करो। हीट कितने डिग्री पे करना है, fifty to sixty degree centi, uh, Celsius पे उसको आपने हीट करना है। फिर उसके बाद आप अपनी टाइट्रेशन को स्टार्ट कर दो, ठीक है। जब तक आपने ड्रॉप बाय ड्रॉप उसके अंदर के एम एन ओ फोर डालना है तब तक वॉलेट कलर ना आ जाए। ये उसका पूरा प्रोसीजर लिखा हुआ है, इसको एक बार देखते हैं कि इसमें क्या है। देखो, rinse and fill a clean burette with the potassium permanganate solution, remove the air bubble if any from the nozzle of the burette. अभी मैं आपको एयर बबल दिखाती हूँ, उसको हटाना बहुत ज़रूरी है, सोल्यूशन इतना चलाओ और आपने कॉर्क रबड़ की यूज़ नहीं करनी है। टेन एम एल उसके अंदर ऑक्सैलिक एसिड डाल दो, ये मोलैरिटी आपको चेंज करके भी दे सकते हैं, क्या पता कोई और दे दे, बट एग्जैक्ट ये भी आ सकती है कॉनिकल फ्लास्क में। और उसके अंदर टेस्ट ट्यूब से सल्फ्यूरिक एसिड को फिल करना होगा, और ये इसलिए बताया हुआ है कि मैंगनीज डाइऑक्साइड ना बन जाए। ऑक्सैलिक एसिड को हीट करो, कितने टेम्परेचर पे ये आपसे पूछ सकते हैं, और फिर उसके बाद अपनी इनिशियल रीडिंग को नोट करना, सब कुछ करना है। तो आपने क्या करना है, ये ब्यूरेट फिल कर ली, नीचे कॉनिकल फ्लास्क, अब आपने इसको हीट करके यहाँ रख दिया, ड्रॉप बाय ड्रॉप जब ये यहाँ पे आ रहा है आपका तो वॉलेट कलर आ गया। नोट कर लो कि कितना आपका वॉल्यूम यूज हुआ, वी वन, ठीक है, वी टू, ऐसे आपने टेबल बनाई V one V two. Initially आपने स्टार्ट किया कि पूरी भरी हुई थी जीरो, वॉलेट कलर कब आ गया, पिंकिश सा कलर आ जाएगा, सपोज टेन पॉइंट टू पे आ गया, ठीक है, ये अप्रॉक्स टेन पे ही आने वाला है तो ये इतने पे आ गया, ठीक है। फिर आपकी इनिशियल अब होगी टेन पॉइंट टू, फिर दोबारा से एक्सपेरिमेंट करो, तीन बार करना, फिर यहाँ पे आ गया सपोज ट्वेंटी पॉइंट टू फोर, फिर आपने दोबारा किया, अब यहाँ पे इनिशियल आपका हो जाएगा ट्वेंटी पॉइंट फोर, दोबारा किया, अब आ गया थर्टी पॉइंट टू। तीन बार बहुत होते हैं, लेकिन ध्यान रखना कि जो आपका डिफरेंस आ रहा है वो सेम सेम ही आना चाहिए, कुछ गड़बड़ ना हो रही हो, तो ऐसे टेबल बना लेना, टेबल दिखानी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो प्रोसीजर कहीं मतलब बोल देते हैं कि प्रोसीजर भी लिखो, थ्योरी इक्वेशंस जरूर बोलेंगे लिखने के लिए आपको, इक्वेशंस लिख के दिखाओ, ये वाली, ये इक्वेशंस पढ़ के जाना विद बैलेंसिंग, इक्वेशंस पढ़ के जाना। टेबल पूछेंगे कि कितना कितना डिफरेंस आ रहा है, तो डिफरेंस आपको पता होना चाहिए कितना कितना डिफरेंस आ रहा है, ठीक है। तो फिर ये एयर बबल जो ये आपको दिख रहा है ये नहीं दिखना चाहिए, एयर बबल, ये एयर बबल उसमें नहीं आना चाहिए, ये एयर बबल नहीं आना चाहिए। इसको आपने सोल्यूशन बना के हटाना पड़ेगा, सोल्यूशन को इतनी तेज रन कराना कि ये हट जाए, पानी से ऐसे वो कर लेना ताकि ये एयर बबल वहाँ से हट जाए। ब्यूरेट में रबड़ नहीं होना चाहिए, वो रिएक्ट कर जाएगा, ठीक है। अभी उसके बाद आपने करनी है बैलेंसिंग, और बैलेंसिंग नहीं, इक्वेशन को आपने अब सॉल्व करके मोलैरिटी निकालनी है और स्ट्रेंथ भी आ सकती है। इक्वेशन लगाओगे, ऑक्सैलिक एसिड के नीचे लिखोगे M one V, M one V one, K M N O four के नीचे लिखोगे एम टू वी टू, ठीक है, M one V one, M two V two. अब के एम एन ओ फोर ने कितने इलेक्ट्रॉन को गेन किया था, फाइव, तो वो फाइव मल्टीप्लाई कर दोगे। ऑक्सैलिक एसिड ने कितने इलेक्ट्रॉन को लॉस किया था, दो, ये इसलिए मैं बार बार बोल रही थी फाइव टू फाइव टू, ये ध्यान रखना। के एम एन ओ फोर पे तो फाइव ही आने वाला है, यहाँ पे टू। तो इसकी मोलैरिटी फिक्स थी जीरो पॉइंट वन, इसकी वॉल्यूम फिक्स थी टेन फाइव, इसकी मोलैरिटी निकालनी है एम टू, वॉल्यूम आपने वो एवरेज निकाल लोगी तीन बार करके, सपोज टेन पॉइंट टू आ गई, तो ये आपका एम टू आ जाएगा, ठीक है। एम टू आपकी मोलैरिटी निकल गई, फिर आपने मोलैरिटी निकल जाएगी, के एम एन ओ फोर का मोलर मास यहाँ पुट करना है, स्ट्रेंथ भी आ जाएगी, ठीक है, स्ट्रेंथ भी आ जाएगी। तो मेन क्या रहने वाले हैं, ये नंबर, इक्वेशन से ये नंबर कि K M N O four oxidising agent तो बोल रहे हो भाई, वो रिडक्शन करके कितने इलेक्ट्रॉन गेन करता है, फाइव, फाइव मल्टीप्लाई होगा, यहाँ क्या मल्टीप्लाई होगा टू, सिर्फ इतनी सी बात। M one V one, M two V two, वो वॉल्यूम नोट करो कब टाइट्रेशन हो रही है, कब टाइट्रेशन हो रही है, ठीक है, कब रुकनी है वो वॉल्यूम, ठीक है। तो कब रुकेगी, जब वॉलेट कलर आ जाएगा के एम एन ओ फोर की वजह से। तो कुछ इस तरह के क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जा सकते हैं कि ये वाले क्वेश्चन What specification is given to the perma, permanganate titration? Redox, ये तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ कि इसको रिडॉक्स टाइट्रेशन बोलते हैं। Which indicator is used in the permanganate titration? Self indicator, वो खुद ही कलर दे देता है भाई, वॉलेट कलर बोल रही हूँ, वॉलेट कलर उसका खुद का ही आ जाता है, तो किसी इंडिकेटर की यूज जरूरत नहीं है। Why do we heat oxalic acid solution containing sulphuric acid up to 50 to 60 degree in the permanganate titration? ताकि इनिशिएट कर सके रिएक्शन को, to initiate the decomposition in permanganate titration, कि हमने अभी इनिशिएशन कर दी है, पहले कोई कलर नहीं आएगा, थोड़ी देर के बाद कलर आना स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन वो स्टार्ट करने के लिए कि वो रिएक्शन स्टार्ट हो, सबसे पहले ऑक्सैलिक एसिड को ही हमें एक्टिवेट करना है ताकि वो ऊपर से जो टाइट्रेशन हो उसका परमैंगनेट आए उसके अंदर, वो उसके साथ रिएक्ट करे, तो हमें उसको थोड़ा बहुत हीट करना पड़ता है, एक्टिवेशन एनर्जी जनरेट करानी पड़ती है, उसको एक्टिवेट करना पड़ता है, इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसको हीट करना पड़ेगा। ठीक, तो छोटे-छोटे क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं, तो I hope ये क्लियर हो गया होगा आपको कि किस तरह से करना है। ये सेल्फ इंडिकेटर होता है, K M N O four is a self indicator. Same reaction आपकी किसके साथ करा दी जाएगी अभी, आ, in the presence of potassium permanganate, ये तो हो गया ना आपका। अच्छा, एम है यहाँ पे, अब आपको दूसरे वाली है के एम एन ओ फोर की हमें टाइट्रेशन करनी है किसके साथ, फेरस अमोनियम सल्फेट के साथ। ठीक है, फेरस अमोनियम सल्फेट के साथ, आ, हाँ ये रहा, to determine the concentration molarity of K M N O four solution by titrating it against zero point, ये सेम आ गया आपका। अच्छा, यहाँ पे हम कर लेते हैं solution of ferrous sulphate, ferrous ammonium sulphate. ठीक है, तो सेम, अब सिर्फ मैंने ऑक्सैलिक एसिड का वर्ड हटा देना है, वो कॉनिकल फ्लास्क में अब ऑक्सैलिक एसिड नहीं लेंगे, अब वहाँ पे क्या लेंगे, फेरस अमोनियम सल्फेट लेंगे। ठीक है, ऑक्सैलिक एसिड कितने इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा था, 2, अब उसमें इसमें ध्यान रखना है ये कितने इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, 1, बस बाकी सारा कुछ सेम रहने वाला है। वही सेम प्रोसीजर फॉलो करते जाना, करते जाना, करते जाना, ब्यूरेट फिल करोगे, एयर बबल हटाओगे, रीडिंग नोट करोगे, सारा कुछ। बस एक तो ऑक्सैलिक एसिड की जगह फेरस अमोनियम सल्फेट कितने इलेक्ट्रॉन लूज करता है, 1। ठीक है, बाकी सेम पोटेशियम परमैंगनेट कितने इलेक्ट्रॉन गेन करता है, 5। ठीक है, 5, और ये कितने लूज करता है, 1। सब कुछ सेम रहने वाला है, सिर्फ दोनों की इक्वेशंस में फर्क है। ये इक्वेशंस आपको देख के जानी पड़ेंगी, बाकी अपने आप थ्योरी लिखना। थ्योरी लिखने में क्या है, सबसे पहले लिखोगे ब्यूरेट फिल करेंगे, fill the burette, remove the air bubble. ठीक है, इस तरह से थ्योरी थ्योरी बनाते रहना, अपने आप आ जाएगी। बैलेंसिंग, ये इक्वेशन आपको ध्यान रहनी चाहिए। इस इक्वेशन के साथ साथ एक बात माइंड में, ऑक्सैलिक एसिड कितने इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, पोटेशियम परमैंगनेट कितने इलेक्ट्रॉन लूज कर, ऑक्सैलिक एसिड कितने इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, 2। फेरस सल्फेट कितने इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, 1। के एम एन ओ फोर कितने गेन करता है, 5। बस, ठीक है, अपने आप ही सारा कुछ हो जाना है। ये सब कुछ प्रिपरेशन वैसे ही लिखी हुई है। ऑन पुटिंग, यहाँ पे 1 पुट करोगे, यहाँ 5 पुट करोगे, जो भी आपकी वॉल्यूम टाइट्रेशन करने के बाद एवरेज आएगी यहाँ पे लिख दो। इसकी मोलैरिटी आपको पहले ही बता देंगे 0.1 जो भी देंगे, जितनी भी दे दें, वॉल्यूम इसकी 10 ही लेना, यहाँ पे ये स्पेसिफाई हो जाएगा आपका, ठीक। दोनों एक जैसे हैं, सिर्फ एक ही बात का ध्यान रखना है, के M N O four electron कितने गेन करता है, 5, 5 5 5। ऑक्सैलिक एसिड कितने लूज करता है, 2 2 2, ठीक है, 2। F E S O four जो आपका फेरस अमोनियम सल्फेट है पूरा कितने इलेक्ट्रॉन गेन करता, कितने लूज करता है, 1 1 1 1, ठीक है। बार बार बोलते रहो, लर्न हो जाना है, अपने आप ही आंसर निकल जाएँगे, ठीक। इक्वेशंस लर्न करके जाना, क्या क्या पढ़ के जाना है, एम में मोलैरिटी के लिए फॉर्मूला, स्ट्रेंथ का फॉर्मूला, स्ट्रेंथ कैसे निकलेगी, इक्वेशंस अच्छे से, और वो 5 2 वाला कंसेप्ट, थ्योरी आपको खुद से कि ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये रिडक्शन है, ये सब कुछ आपको पता हो, और इक्वेशंस, इक्वेशंस तो रट के जाना अच्छे से, गड़बड़ मत करके आना, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास सॉल्ट एनालिसिस। सॉल्ट एनालिसिस में आपको डिटर्मिनेशन आ सकती है इनकी कि सॉल्ट दे देंगे, सपोज आपको दे दिया सी ए सी ओ थ्री, इनको आइडेंटिफाई करो, आपको नहीं पता, एक वाइट कलर का पाउडर पकड़ा दिया, सपोज वाइट कलर का पाउडर आपको पता ही नहीं है ये कैल्शियम कार्बोनेट है, तो आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। आइडेंटिफिकेशन के लिए कुछ सॉल्ट, सॉल्ट एनालिसिस आपकी लैब मैनुअल में पीछे लिखे हुए हैं, सॉरी आगे की तरफ लिखे हुए हैं, तो आपने उनको पढ़ना है कि कैसे कैसे एनालाइज कर सकते हैं। कौन कौन से आपके सिलेबस में cations, lead, copper, arsenic, aluminium, iron, manganese, nickel, zinc, cobalt, calcium, strontium, barium, Mg, ammonium. और एनायन कौन कौन से हैं, carbonate, sulphide, nitrate, sulphate, sulphide, sulphate, ये सारे के सारे दे रखे हैं आपको। अपना एक चीज़ का ध्यान रखना, कोई खतरनाक सा सॉल्ट नहीं देने वाले, जो सिंपल सिंपल से होंगे लाइक कैल्शियम कार्बोनेट, फिर उसके बाद आपको मिल जाएगा अमोनियम सल्फेट, ठीक है, एसिटिक एसिड, सिंपल सिंपल से ही मिलते हैं लेबोरेटरी में जो सिंपल सिंपल से होंगे। तो उसके लिए कुछ मैं आपको टेस्ट कुछ कुछ बता देती हूँ कैसे करना है। तो कैटायन के लिए आप क्या करोगे, ऐड कुछ भी आपको मिल रहा है ना, कोई भी सोल्ट मिल रहा है, आप उसके अंदर ना एन ए ओ एच डाल के देख लेना, ठीक है, little amount of N A O H, N A O H तो लैब में आराम से मिल ही जाता है। कैटायन का आपको प्लस को आइडेंटिफाई करना है, ठीक है, कि क्या है पॉजिटिव, मेरा कैटायन क्या हो सकता है, सिंपल सा ही टेस्ट आपको करना है। तो आप क्या करोगे, ये टेबल आप बना के दिखा सकते हो उसमें कि मैंने ऐसे आइडेंटिफाई किया, ऐड अ लिटल NaOH, उसके अंदर थोड़ा सा NaOH मिलाना, सोल्ट जो होगा, पाउडर जो होगा, NaOH के प्रेस, उसके प्रेसिपिटेट नहीं बने, प्रेसिपिटेट बन ही नहीं रहे, ठीक है, कुछ भी नहीं हुआ, तो बोल दोगे अमोनिया तो है ही नहीं इसके अंदर, अमोनिया तो बिल्कुल भी नहीं पड़ा हुआ। अब प्रेसिपिटेट इज फॉर्म्ड, अब प्रेसिपिटेट तो बन गए, व्हाइट कलर के बने, ब्लू कलर के बने, ग्रीन के बने, ब्राउन के बने, वो आइडेंटिफाई करोगे। अगर ब्राउन कलर के बनते हैं तो बोल देना कि ये एफ ई प्लस थ्री है।
ग्रीन के बनते हैं तो एफ ई प्लस टू है, ब्लू बनते हैं तो कॉपर प्लस टू है। आइडेंटिफाई हो गया, ठीक है। जब एन ए ओ एच मिलाया, जो भी आपको पाउडर सा दे रहे हैं, अगर उसके प्रेसिपिटेट बनते हैं, ठीक है, टेस्ट ट्यूब में नीचे की तरफ प्रेसिपिटेट बनते हैं आपके, वो चेक करने हैं। नहीं बन रहे, अमोनिया नहीं है अभी ये, ठीक है, ओ सॉरी अमोनिया है, प्रेसिपिटेट बने तो अमोनिया हो गया कैंसिल। अब देखना ब्लू कलर के प्रेसिपिटेट बन रहे हैं तो कॉपर है, ग्रीन कलर के प्रेसिपिटेट बन रहे हैं तो ये एफ ई प्लस टू है, ब्राउन कलर के बन रहे हैं तो एफ ई प्लस थ्री है। बट अगर व्हाइट कलर के बन जाते हैं तो फिर आपके लिए प्रॉब्लम आ जाएगी। अब व्हाइट कलर के बनते हैं तो ऐड, व्हाइट कलर के बन रहे हैं तो और एन ए ओ एच मिलाओ, और एन ए ओ एच मिलाओ, ठीक है। और फिर उसके बाद क्या हो जाएगा, एल्यूमिनियम और कैल्शियम जब बहुत ज्यादा एन ए ओ एच मिलाते हैं तो कलरलेस सोल्यूशन बना देगा, ठीक है, कलरलेस सोल्यूशन। ये सारे वैसे टेस्ट आपके सेम ही होने वाले हैं, A L, calcium, P B, M G और ये सारे जब हम इसमें ऐड एन ए ओ एच मिलाएंगे कलरलेस सोल्यूशन बना देगा। इसमें इनके फिर से आगे और आपको टेस्ट करने पड़ते हैं, ठीक है। तो मैंने अभी इसको पूरा यहाँ पे कंप्लीट नहीं किया, इसके बाद आप अपनी क्या करोगे, लैब से मैनुअल से इनको पढ़ना कि एन एच फोर को मैंने अलग करना सिखा दिया आपको कि एन ए ओ एच डालो प्रेसिपिटेट नहीं बनेंगे, ब्लू कलर के बन जाते हैं कॉपर है, ग्रीन कलर के बन जाते हैं एफ ई है, ब्राउन कलर के बन जाते हैं तो एफ ई प्लस थ्री है। और अगर ये कलर के नहीं बन रहे, वाइट कलर के हैं, तो इनमें से ये सारे आपके पांच जो बच गए, एक दो तीन चार पाँच, ये हो सकते हैं। इनके टेस्ट आपने आगे देखने हैं, लैब मैनुअल से एक एक पढ़ के जाना, ठीक है, एक एक आपने टेस्ट इनके पढ़ के जाने, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट है, और मैं आपको नेक्स्ट उसमें क्लास में बता भी दूंगी कि इनको हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। अगर अभी सब करने लगे तो एकदम से क्या हो जाएगा, कंफ्यूजिंग सा हो जाएगा, तो नेक्स्ट क्लास में कर लेंगे। नेक्स्ट है अब अनायन। अनायन कौन कौन से मैं आपको बता रही हूँ, कार्बोनेट, क्लोराइड, सल्फेट और नाइट्रेट। इसके अलावा भी बहुत सारे आपके किसमें लिखे हुए हैं, बुक में लिखे हुए हैं आपकी लैब मैनुअल में, वहां से आपको पढ़ने हैं। कार्बोनेट को कैसे टेस्ट करते हैं कि सपोज कैल्शियम कार्बोनेट है, कैल्शियम कार्बोनेट में अब आपको आइडेंटिफाई करना है कैल्शियम को, तो आपने क्या किया, इसमें एन ए ओ एच मिला दिया, एन ए ओ एच मिलाया तो व्हाइट कलर के प्रेसिपिटेट बन गए। व्हाइट कलर के प्रेसिपिटेट से आपको लगा कि कैल्शियम हो सकता है, बट मैं कंफर्म नहीं हूँ, तो पहले कार्बोनेट का टेस्ट करके देख सकते हैं। कार्बोनेट में क्या करना है, एच सी एल मिला दो, डाइल्यूट एच सी एल मिला दो। अगर एफरवेसेंस आती है, झाग सी बन जाती है, बबल्स से बनने स्टार्ट हो जाते हैं, कंफर्म हो जाना कि यहाँ पे कार्बोनेट ही पड़ा हुआ है। क्लोराइड का टेस्ट करना है, सपोज ये आपको कैल्शियम क्लोराइड होता, क्लोराइड का टेस्ट करना है, डाइल्यूट एच थ्री मिला दो प्लस AgNO3 मिला दो, वाइट कलर के प्रेसिपिटेट बन जाएंगे, ठीक है। ये चीज़ ना पता है क्या होती है, थोड़ी सी मतलब लर्न करके बहुत मुश्किल हो जाता है कि हम कैसे इतना सारा कुछ लर्न करके जाएं, हमें कैसे सॉल्ट एनालिसिस में ये लर्न करना होगा। तो जब हायर क्लासेस में जाते हो ना, तो अभी, अभी प्लस टू तक क्या बोलते हैं कि लर्न करो। हायर क्लासेस में आपको एक पूरा ऐसे चार्ट सा पकड़ा देते हैं कि एक एक चीज़ करके डालो फिर आइडेंटिफाई करो। तो वहाँ पे तो बहुत मज़ा आता है कि हमें पता होता है कि हमने ये ऐड कराना है, फिर देखो कि रिजल्ट आएगा या नहीं आएगा, नहीं आएगा तो आगे बढ़ो, ठीक है। लेकिन प्लस टू में क्या होता है कि आपको खुद लर्न करने पड़ते हैं, जो थोड़ा सा अभी क्या हो जाता है मुश्किल सा लगता है, ठीक है। तो लेकिन अभी करना तो पड़ेगा ही, तो आपको थोड़े थोड़े सॉल्ट्स यहाँ पे देख के जाने पड़ेंगे। वैसे आपको आइडिया हो कि आपको कौन से स्कूल में ज़्यादा कराए हैं सॉल्ट्स, उनको ज़्यादा अच्छे से पढ़ के जाना। कैल्शियम कार्बोनेट I think सारे स्कूल में कराते हैं तो वो ज़्यादा आने के चांस होते हैं, या कोई भी कराया हो मैग्नीशियम सल्फेट, कोई भी सॉल्ट आपसे बनवाए मतलब उसकी एनालिसिस कराई हो तो उसको बिल्कुल अच्छे से पढ़ के जाना। अगर मैं आपको यहाँ पे सारे सिखाने लगी ना, इसको ऐसे एनालाइज करना है, इसको ऐसे एनालाइज करना है, आपको बहुत ही क्या लगेगा कि कैसे करेंगे, आप खुद से ही एकदम से वो हो जाओगे कि इतना सारा कैसे होगा, हम इतना सारा कैसे लर्न करेंगे। तो इसलिए थोड़ा थोड़ा बस देखो, जो आपको सबसे इंपॉर्टेंट लगे, आपको खुद को पता होगा कि आपको कौन सा एनालाइज कराया है ज़्यादा, उनको पढ़ के जाना, ठीक है। Sulphate SO4 dilute HCl डालो, BaCl2 white colour के प्रेसिपिटेट। ये लर्न करने ना सच में बहुत मुश्किल है, ठीक है, बहुत मुश्किल है कि ये कैसे लर्न होगा, ठीक है, क्या डालना है, कैसे लर्न होगा, ठीक, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो सिर्फ एक बार थोड़ा थोड़ा देख के चले जाना, ठीक है, कि कैसे करना है, ध्यान आ जाए आपको, ठीक है, ध्यान आ जाए कि हाँ भाई ऐसे करना था, ये कलर आना चाहिए था, ठीक है, ठीक। तो नेक्स्ट उसके बाद क्या होगा, कंटेंट बेस्ड एक्सपेरिमेंट, जहाँ पे आपसे मोहर सॉल्ट की प्रिपरेशन, पोटैश एलम की, या फिर आपका एक और भी होने वाला है, उसमें देख लेते हैं कौन सा होगा, पोटेशियम फेरिक ऑक्सैलेट, ठीक है, ये आपसे बनवाए जाएंगे। तो इनका प्रोसीजर आपको पता होना चाहिए, प्रोसीजर पता होना चाहिए कि प्रोसीजर क्या है, किसके बाद किसको बनाना है आपने। यहाँ पे आपको प्रोसीजर की इंफॉर्मेशन होनी बहुत ज़रूरी है, ठीक है, कि कैसे बनाऊँ। क्या पता आपको दे ही दे कि मोहर सॉल्ट की प्रिपरेशन करके दो, मोहर सॉल्ट की प्रिपरेशन बताओ कैसे करोगे, कि क्या लें, कितने ग्राम क्या लेना है। लैब मैनुअल में सब एक एक करके स्टेप लिखे हुए हैं, मैं आपको ये शेयर कर दूंगी, यहाँ से भी आपको पता होनी चाहिए कि किस तरह से आपने लिखना है। तो यहाँ पे जब आपको प्रोसीजर लिखने के आ जाता है, एक्सपेरिमेंट करने के लिए आता है कि टू प्रिपेयर मोहर सॉल्ट, उसका फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए और वो कैसे बनेगा, वो इक्वेशन। थ्योरी में कुछ भी ये सबसे मेन होता है, ये इक्वेशंस लिखनी। ऊपर तो आप इसको अपने आप ही बना बना के लिख दोगे कि फेरस सल्फेट लिया, अमोनियम सल्फेट लिया, वाटर मिलाया, इक्विमोलर ले रहे हैं तो हमारे पास मोहर सॉल्ट बन जाएगा। ये इक्वेशन को पढ़ के जाना, ठीक है। उसके बाद ये थ्योरी मैंने यहाँ पे बता दी है। सेवन ग्राम फेरस सल्फेट लेना है, three point five gram ammonium sulphate लेना है, सेपरेटली बीकर में लोगे, फिर दोनों को मिक्स कर दो, water in a water sulphate in water in a beaker containing dilute sulphuric acid. Sulphuric acid में इनको मिला, दोनों को लिया, मिक्स कर दिया, उसके अंदर सल्फ्यूरिक एसिड होना चाहिए। सोल्यूशन को uh, इतना हीट करो, क्लियर सोल्यूशन मिल जाए, फिर फिल्ट्रेशन। बाकी फर्दर प्रोसीजर आपके पास लिखा हुआ है कि कैसे कैसे आपने करना है। हर एक स्टेप को यहाँ पे आप लर्न करके जाना कि किस तरह से आपने इनको परफॉर्म करना है, ठीक है। सिमिलरली आपको पोटैश एलम, ये एक्सपेरिमेंट्स हो गए, पोटैश एलम बनाना आना चाहिए। लास्ट है आपके पास यहाँ पे, यहाँ क्या है, और दूसरा पोटैश एलम, ये सब आना चाहिए कि test for functional group present in organic compound. Functional group identify करने के लिए आपसे वाइवा में भी पूछा जा सकता है कि एक आपको दे दिया इथीन और एक आपको दे दिया इथेन, बताओ भाई इन दोनों को कैसे आइडेंटिफाई करोगे, ठीक है। दोनों एक जैसे दिख रहे हैं, कैसे आइडेंटिफाई करोगे? तो हम बोलेंगे कि हम एल्कीन को कैसे आइडेंटिफाई करोगे, तो आप बोलोगे बेयर रिएजेंट से, ठीक है। बेयर रिएजेंट या बी आर टू से डीकलराइज कर देता है। तो एल्कीन या फिर एल्केन का आपको कोई टेस्ट दे दे, इथेन और इथीन दे दिया, या आपको कुछ भी, मतलब मैं ऐसे बता रही हूँ दे दिया, तो आपको दोनों एक जैसे लग रहे हो कि आप कैसे आइडेंटिफाई करने वाले हो उनको, तो आप बोलोगे ब्रोमीन वाटर से। वैसे ये देने नहीं वाले हैं, लेकिन फिर भी आपको पता होना चाहिए ब्रोमीन वाटर से। ब्रोमीन वाटर डबल बॉन्ड पे जाके डीकलराइज हो जाती है, एल्केन पे कुछ भी काम नहीं करने वाली, ठीक है। Mix brom mix with bromine water, colour changes from orange to colourless, ठीक है, ऑरेंज टू कलरलेस, लेकिन देंगे नहीं, ये नहीं होने वाला एक्सपेरिमेंट, ये नहीं देने वाले, लेकिन वाइवा में पूछ सकते हैं कि आपको मैंने एक एल्केन दिया, एक एल्कीन दिया, कैसे पता लगेगा कौन सा एल्केन है कौन सा एल्कीन है? आप बोलोगे ब्रोमीन वाटर पकड़ा दो, ब्रोमीन वाटर क्या हो जाएगा, ऑरेंज कलर से कलरलेस हो जाएगा एल्कीन के अंदर। अनसेचुरेशन पे वो अपना काम करता है, डबल बॉन्ड पे वो अपना काम करता है, लेकिन सिंगल बॉन्ड पे नहीं करने वाला। वो बोले ब्रोमीन वाटर नहीं देते, अब क्या करोगे? तो आप बोलोगे बेयर रिएजेंट दे दो। बेयर रिएजेंट क्या होता है, dilute K M N O four, dilute K M N O four दे दो, तब भी वो क्या करेगा, डीकलराइज हो जाएगा, वॉलेट कलर से डीकलराइज हो जाएगा, लेकिन एल्केन पे कोई काम नहीं करेगा, ठीक है। दूसरा टेस्ट है कार्बोक्सिलिक एसिड। कार्बोक्सिलिक एसिड में वो बोले कि ये कार्बोक्सिलिक एसिड, ये मतलब आपको बताना है, प्रूफ करोगी ये मैंने जो आपको दिया ये कार्बोक्सिलिक एसिड है। आप बोलोगे N A H C O three दे दो, इसके अंदर मिलाएंगे एफरवेसेंस आ जाएंगी। N A H C O three दे दो, इसके अंदर मिलाएंगे एफरवेसेंस आ जाएगी। तो to add sodium carbonate and test gas with the lime water, precipitation हो जाएगी वहाँ पे, ये लिखा हुआ है। फिर आपको बोले हेलो एल्केन्स या फिर एल्डिहाइड्स दे दें, एल्डिहाइड्स के तो मैंने आपको बहुत सारे टेस्ट पढ़ा दिए, टोलन रिएजेंट मांग लेना, फेलिंग सोल्यूशन मांग लेना, तो टोलन रिएजेंट मिलती है, टेस्ट ट्यूब क्या हो जाएगी, उस पर मिरर बन जाएगा, तो आप बोल दोगे ये जो गिवन है ना ये एल्डिहाइड है, ठीक है। अल्कोहल्स में, अल्कोहल्स का टेस्ट करने के लिए दे दें तो आपने उसमें क्या करना है, पोटेशियम डाइक्रोमेट मांग लेना है, तो एल्डिहाइड्स में कन्वर्ट होने स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो ये सारे आपके सोल्यूशंस आप, अच्छा आपको वो भी ल्यूकास रिएजेंट वाला टेस्ट भी मैंने बताया था, ल्यूकास रिएजेंट टेस्ट भी कर सकते हैं हम। आपको अल्कोहल दे दी वन डिग्री की, ये टेस्ट आपसे कई बार पूछ सकते हैं। अल्कोहल दे दी वन डिग्री, टू डिग्री, थ्री डिग्री। आपको पूछ दिया इनको आइडेंटिफाई करो, कैसे करोगे? आप बोलोगे लुकास रिएजेंट प्रोवाइड कराओ, H C L in presence of Z N C L two, Lucas reagent. इसमें टर्बिडिटी दे देगा, एकदम से बबल से बन जाएंगे, झाग बन जाएगी, इसमें थोड़ी देर के बाद झाग बनेगी और इसमें कुछ देर के बाद कुछ भी नहीं होने वाला, कुछ भी टर्बिडिटी नहीं आने वाली। ये एक्सपेरिमेंट मैं आपको करा चुकी हूँ, एक क्लास में एक्सप्लेन किया था। अमाइंस का भी ऐसी टेस्ट जो पढ़े आपने, डाइएजो वाले, ये वाले तो आपके बहुत ईजी हैं, ये आ जाएं तो इसमें आपके मार्क्स नहीं कटने चाहिए, बिल्कुल अच्छे से पढ़ के जाना। अगर मांगो तो आपको वो कुछ टॉलन रिएजेंट से कर लेंगे, ठीक है। कोई एक्सपेरिमेंट आपको केमिकल्स प्रोवाइड कराएंगे, एल्डिहाइड दे रहे हैं, कीटोन दे रहे हैं, सारे टेस्ट आपने कर रखे हैं, ठीक है। तो क्या क्या आने वाला है? टाइट्रेशन। टाइट्रेशन में क्या लर्न करके जाना है आपको, क्या लर्न करके जाने हैं? नंबर, वो नंबर के M N O four oxidising, यहाँ से क्वेश्चन आपको सबसे पहले टाइट्रेशन ही स्टार्ट करवाने वाले हैं। के एम एन ओ फोर पाँच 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 पाँच, ठीक है, लर्न कर लेना कि पाँच इसके आगे लिखना है, ये पाँच इलेक्ट्रॉन गेन करता है। ऑक्सैलिक एसिड टू, ये टू इलेक्ट्रॉन गेन करता है। फेरस सल्फेट वन, फिर अपने आप M one V one, M two V two complete, और वो इक्वेशंस लर्न कर लेना। फिर उसके बाद आपसे बनवाएंगे वो सॉल्ट, ठीक है, मोहर सॉल्ट प्रिपरेशन प्रोसीजर, क्या क्या कितने ग्राम लेना है, कैसे मिक्स करना है, कितना हीट करना है, फिल्टर पेपर कब यूज़ करना है, फिर दोबारा हीट करना है या नहीं करना, पानी में ठंडा कर, बर्फ़ में ठंडा करना है या नहीं करना, वो आपको पता होना चाहिए, वो पूरा पढ़ के जाओगे। कौन से कलर के प्रेसिपिटेट आते हैं, उनका स्ट्रक्चर ऑक्टाहेड्रल है, ट्राइक्लिनिक है, रोम्बोहेड्रल है, वो सब आपकी, अ, लैब मैनुअल में लिखा हुआ है, वो पढ़ के जाना है। सोल्ट एनालिसिस में सबसे पहले तो एन ए ओ एच मिला के देख लेना, ब्लू कलर है कॉपर अलग कर देना, ब्राउन है तो एफ ई अलग कर देना, इस तरह से। वाइट है तो वो चार टेस्ट वो अपने पढ़ के जाना कि कैसे कैसे आपका कौन सा होने वाला है। और एक बात का ध्यान रखना, मुश्किल सोल्ट आपको नहीं देंगे, सिंपल सा सोल्ट देंगे। और ट्राई टू प्रेफर जो आपको क्लास में करवाए गए हैं उन्हीं में से कोई एक आ सकता है कि ये वाला सोल्ट एनालाइज करो, तो ट्राई करना कि जो क्लास में कराए हैं उनको एक बार बहुत ही ज़्यादा अच्छे से देख के जाओ, बहुत ही ज़्यादा अच्छे से, कि वही आपके आइडेंटिफाई के लिए आ सकते हैं। क्लियर है? क्लियर है कि कैसे कैसे करना है। टाइट्रेशन अच्छे से पढ़ के जाना, प्रिपरेशन आनी चाहिए, प्रोसीजर आना चाहिए, सॉल्ट एनालाइज करना भी जो क्लास में कराए हैं उनको ज़्यादा प्रेफर करोगे। इस पे तो मार्क्स कटवा के आना मत, ठीक है, इस पे तो मार्क्स कटवाना मत, क्योंकि ऑर्गेनिक पे बहुत ज़्यादा आपको मैंने बताया कि किस किस तरह से आपने केमिकल टेस्ट किए, तो आप एल्डिहाइड्स वाले चैप्टर को देख लो, वहीं से आपके सारे क्या सारे टेस्ट कंप्लीट हो जाएंगे, वहीं से सारे आपके कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। तो अच्छे से पढ़ लेना, ठीक, ओके, थैंक यू। तो आपका जो अभी प्रैक्टिकल होने वाला है फिफ्टीन मार्क्स के, ऑल द बेस्ट सबके लिए, और कोई अपने मार्क्स मत कटवाना, सबके फिफ्टीन आउट ऑफ फिफ्टीन ही आने चाहिए, ठीक है, थैंक यू।